गुड मॉर्निंग दोस्तों, चलिए आज जो MODERN HISTORY पढ़ा रहे थे उसका दूसरा पार्ट आपके सामने लेकर आया हूँ, लेक्चर नंबर दो। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। आज कल तक पढ़ चुके थे, फ्रांसीसियों की पूरी तरह से हार हो चुकी थी, क्या क्या उसका स्ट्रेंथ था, क्या आखिर क्या क्या कमजोरी थी, सारा पढ़ चुके थे। अब आ चुके हैं बंगाल एवं मैसूर का विजय। ठीक है, चलिए बंगाल एवं मैसूर का विजय, अंग्रेजों की बंगाल विजय, उसके अंदर आपका आता है प्लासी का युद्ध हुआ बंगाल विजय के बाद। प्लासी के युद्ध के बाद का घटनाक्रम क्या क्या रहे उसके बारे में पढ़ते हैं। बक्सर का युद्ध उसके बाद हुआ। अंग्रेजों की मैसूर विजय, उसके अंदर था आपका आंग्ल मैसूर युद्ध, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। चलते हैं आगे पढ़ते हैं आप आखिर आपका बंगाल एवं मैसूर विजय। ठीक है, अंग्रेजों की बंगाल विजय, अंग्रेजों द्वारा बंगाल की विजय 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में महत्वपूर्ण घटना थी। बंगाल राज्य भारत के अन्य राज्यों की तुलना में धनी समृद्ध था। ठीक है, बंगाल जो था अन्य राज्यों की तुलना में धनी और समृद्ध था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने शुरुआती दौर में बंगाल राज्य से व्यापार करके बहुत अधिक लाभ कमाया। ठीक है, शुरुआती दौर में ईस्ट इंडिया कंपनी बंगाल राज्य से व्यापार करके बहुत अधिक धन कमाया था, लाभ कमाया, जिसने अंग्रेजों की व्यापारिक महत्वाकांक्षाओं को बढ़ाने का काम किया। यही रीजन रहा कि अंग्रेज की महत्वाकांक्षा और दिनों दिन बढ़ती जा रही थी। जॉब चार्नक के द्वारा कलकत्ता की स्थापना की गई। ठीक है, साथ ही ब्रिटिश कंपनी की व्यापारिक महत्वाकांक्षाएं राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं में बदलने लगी। व्यापारिक महत्वाकांक्षाएं राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं में बदलने लगी। बंगाल के नवाब, बंगाल के नवाब के राजकीय पद का स्थायित्व स्थानीय जमींदारों, धनाढ्यों तथा अभिजात वर्ग के समर्थन पर निर्भर करता था। ठीक है, सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बना, किंतु सिराजुद्दौला की मौसी घसीटी बेगम तथा भाई शौकत जंग द्वारा उत्तराधिकार का विरोध किया गया। ठीक है, सिराजुद्दौला के अन्य विरोधियों में मीर जाफर आपका था, मीर जाफर, जगत सेठ, राय दुर्लभ, अमीर चंद, राजवल्लभ, ये सारे सम्मिलित थे जो सिराजुद्दौला का विरोध कर रहे थे। वहीं दूसरी तरफ अंग्रेजों की बढ़ती व्यापारिक गतिविधियों ने नवाब सिराजुद्दौला को संकट में डाल दिया। इसी अनिश्चितता के वातावरण में नवाब सिराजुद्दौला ने सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में कलकत्ता पर आक्रमण कर दिया तथा फोर्ट विलियम को घेर कर विजय प्राप्त की। ठीक है, इसके बाद क्या हुआ, सिराजुद्दौला ने फोर्ट विलियम पर, कलकत्ता के फोर्ट विलियम पर सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में उसको घेर लिया और उसको विजय प्राप्त कर लिया। ठीक है, उसको जीत लिया अंग्रेजों का फोर्ट विलियम को, जिसके परिणाम स्वरूप मद्रास से क्लाइव और वाटसन के नेतृत्व में ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना कलकत्ता पहुंची, जिसके परिणाम स्वरूप मद्रास से क्लाइव और वाटसन के नेतृत्व में ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना कलकत्ता पहुंची। इसके बाद क्या हुआ, अंग्रेज तो पूरी तरह से मन बना चुके थे, चूँकि वहाँ पर सिराजू सिराजुद्दौला के द्वारा कलकत्ता के फोर्ट विलियम को जीत लिया गया था। अब यहाँ से उसी समय क्लाइव आपका मद्रास में था, मद्रास वाटसन को बुलाता है, वाटसन और क्लाइव दोनों मिलकर ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना को लेकर कलकत्ता पहुंचती है, जिसने नवाब से सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में अलीनगर की संधि की। सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में अलीनगर की संधि की। इस संधि के अनुसार अंग्रेजों को कलकत्ता की किलेबंदी करने, उसको क्या हो गया, कलकत्ता की किलेबंदी करने का मतलब अनुमति मिल गया, व्यापार करने के पुराने अधिकार मिल गए, जो पहले जिस तरह से व्यापार करते थे वो अधिकार मिल गए। कलकत्ता पर अधिकार करने में जो क्षति अंग्रेजों को हुई उसकी क्षतिपूर्ति का वचन भी नवाब ने दिया। अब जो भी कलकत्ता को अधिकार करने में जो मतलब जितने खर्चे पैसे खर्च हुए, जो क्षति पहुंची, उसकी पूर्ति के लिए नवाब भी बोल दिया कि जो भी खर्चा हुआ हम आपको दे देंगे। ठीक है, उसी समय आपका ब्लैक हॉल की घटना हुई थी। इस घटना के अंतर्गत अंग्रेज बंदियों को, जिसमें स्त्रियां बच्चे दोनों शामिल थे, एक कक्ष के अंदर, एक रूम के अंदर, एक कमरे के अंदर 146 व्यक्तियों को एक ही कमरे के अंदर जबरदस्ती भर दिया गया था। ठीक है, जिसमें से तेईस व्यक्ति जिंदा निकले थे। जिंदा निकले थे उसमें से एक व्यक्ति था, कौन था, हॉलवेल। हॉलवेल ये घटना बताता है कि बहुत ही दर्दनाक था। 123 लोगों की मृत्यु उसी रूम में हो जाती है, तेईस लोग का बाहर जिंदा बाहर निकलते हैं। समस्या ये नहीं थी कि तेईस लोग बाहर निकलते हैं, बात यहाँ पर एक कुछ मैनिपुलेटेड शब्द भी हो सकता है कि संख्या भी हो सकती है कि 146 एक कमरे में उतना भरा जाना थोड़ा असंभव लगता है, लेकिन फिर भी चलिए वो दर्शाता है कि वो उस स्थिति में क्या समस्याएं हो रही थी वो बता रहा है, उससे कोई समस्या दिक्कत नहीं है। तेईस लोग ही जिंदा वापस निकल पाए। ठीक है, इतिहासकार गुलाम हुसैन ने अपनी पुस्तक सियारुल मुतखैरीन में भी इसका कोई उल्लेख नहीं किया है कि इतने लोग लोगों की मृत्यु हो गई थी। ठीक है, चलिए, प्लासी युद्ध कब हुआ था? तेईस जून सत्रह सौ संतावन में रॉबर्ट क्लाइव तथा सिराजुद्दौला के सेना के मध्य हुआ था। लेकिन हर कोई जानता है कि बंद कमरे में लड़ी गई लड़ाई थी। ये तो पहले से प्री प्लानिंग था, क्योंकि सिराजुद्दौला का आपका मीर जाफ़र वो तो पहले ही बिक चुका था। ठीक है, मीर जाफ़र कठपुतली, अंग्रेज़ों ने मीर जाफ़र को बंगाल का कठपुतली नवाब बनाया। उसके जीतने के बाद वो तो पहले ही उसका मुखबिर मतलब जितने भी जगत सेठ था, ये सब सारा अंग्रेज़ों ने पहले ही उन लोगों को अपने तरफ़ कर लिया था। वो तो एक बंद कमरे में लड़ी गई लड़ाई थी। अंग्रेज़ों ने किसी तरह तो हथियार का स्किल का उपयोग किया ही नहीं था। उसके बाद आता है बक्सर का युद्ध, बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में मेजर मुनरो, हेक्टर मुनरो तथा मीर कासिम तथा नवाब सुराज शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के सेना के मध्य हुआ था। परिणाम यह हुआ कि आपका इलाहाबाद की प्रथम संधि हुई तथा द्वितीय संधि तथा बंगाल अंग्रेज़ों के अधीन आ गया। बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी सत्रह सौ चौंसठ बक्सर के युद्ध में ही इन लोगों को मिल चुका था। ठीक है, चलिए अब पढ़ते हैं बक्सर का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी। अलीनगर की संधि के पश्चात अंग्रेज़ आक्रांता की भूमिका में आ चुके थे। अब अलीनगर की संधि हो चुकी थी, अब अंग्रेज़ जो थे आक्रांता की भूमिका में आ चुके थे। तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को क्लाइव ने अपने सैन्य अभियान का आरंभ चंद्रनगर से किया। कहाँ से किया? तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी का युद्ध जब लड़ने जा रहे थे सिराजुद्दौला के साथ, तो अपना जो पहला अभियान जो आरंभ किए चंद्रनगर से आरंभ किया तथा शीघ्र ही प्लासी तक पहुँच गए। ठीक है, लड़ाई कब होता? तेईस जून को। प्लासी की लड़ाई से पूर्व ही क्लाइव ने षड्यंत्र के द्वारा नवाब के प्रमुख अधिकारियों, ध्यान रखिएगा, नवाब के जो प्रमुख अधिकारी थे, जैसे सेना का सेनापति मीर जाफर था, बंगाल का साहूकार जगत सेठ था, राय दुर्लभ था तथा अमीर चंद को अपनी तरफ मिला लिया। मेन मेन जितने भी उसके व्यक्ति थे सबको अपने तरफ मिला चुका था अंग्रेज। अब ये तो सीधी सी बात है, लड़ाई लड़ने जा रहे हैं, इससे पहले ही पर सारा सेटिंग हो चुका था, तब लड़ने क्या जा रहे थे? झूठ मूठ का दिखावा था, लड़ाई में ऐसा कुछ कुछ बात नहीं थी, वो पहले ही सेटिंग हो चुका था। तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को प्रतिद्वंदी सेनाएँ आपस में टकराई। सिराजुद्दौला तथा अंग्रेजों की दोनों सेना आपस में टकराई। अंग्रेजी सैनिक का नेतृत्व नेतृत्व जो था वो कर रहा था क्लाइव कर रहा था, लेकिन वहीं नवाब की सेना के जो नेतृत्व करता था विश्वासघाती, वही कौन विश्वासघाती? मीर जाफर के हाथों में था, वो उसका नेतृत्व कर रहा था सिराजुद्दौला की तरफ से। इन्हीं राजद्रोहियों के कारण सिराजुद्दौला के विश्वसनीय सैनिक मीर मदान और मोहनलाल वीरगति को प्राप्त हुए थे।
क्या हुए? मीर मदान और मोहनलाल वीरगति प्राप्त हुए। इसी में इसके विश्वसनीय सैनिक थे। सिराजुद्दौला यही दोनों थे जो सिराजुद्दौला के तरफ से लड़ रहे थे और निस्वार्थ तरीके से लड़ रहे थे। सिराजुद्दौला ने भागकर मुर्शिदाबाद में शरण ली। युद्ध के मैदान से सिराजुद्दौला भाग चुका था, वहाँ से जाकर मुर्शिदाबाद में शरण ली। लेकिन मुर्शिदाबाद में जाने के बाद मीर जाफर का जो पुत्र था, उसका बेटा था, उसकी हत्या कर दी। युद्ध के बाद मीर जाफर को अंग्रेजों ने नवाब घोषित कर दिया। वो तो पहले ही तय था, वो नवाब बन चुका था। मीर जाफर हत्या के बाद नवाब घोषित कर, जिसके बाद, जिसके बदले में मीर जाफर ने, उसके बदले में तो उसको मीर जाफर को तो कुछ न तो कुछ चुकाना पड़ेगा। अंग्रेज तो इतना बिना वजह से तो कर नहीं रहे थे। अब मीर जाफर वहाँ का नवाब बन चुका था। अब देखिए, नवाब बनने के बाद वो क्या किया, अंग्रेजों को बंगाल, बिहार, उड़ीसा में मुफ्त व्यापार की अधिकार दे दिया। अब अंग्रेज बंगाल, बिहार, उड़ीसा में बिना रोक टोक के मुफ्त व्यापार कर सकते थे तथा 24 परगनों की जमींदारी भी दी गई। 24 परगनों की जमींदारी भी अंग्रेजों को दे दी गई। बंगाल की समस्त फ्रांसीसी बंगाल की समस्त फ्रांसीसी बस्तियां अंग्रेजों को दे दी गई। अब बंगाल में जितनी भी फ्रांसीसी बस्तियां थी वो सारे अंग्रेजों को दे दी गई। साथ ही यह यह भी निश्चित किया गया कि भविष्य में अंग्रेज पदाधिकारियों तथा व्यापारियों को निजी व्यापार का कोई चुंगी नहीं देना पड़ेगा। अब भाई साहब, अब मीर जाफर तो नवाब बन चुके थे, अब वो तो मेहरबान हो चुके हो चुका था। अगर उस समय उसके पास सुपर नेचुरल पावर भी होता तो वो भी बोलता, बोलो वत्स वत्स तुमको क्या चाहिए? अंग्रेज बोलते हमको ये चाहिए, वो तो दे देता, क्योंकि पूरी तरह से वो भाव विभोर हो चुका था। अंग्रेज जो मांगते जा रहे थे, नवाब लुटाते जा रहा था। पदाधिकारियों व्यापारियों की निजी व्यापार कोई चंगी चुंगी नहीं लगेगी, ठीक है, बिल्कुल बेफिक्र होकर आप व्यापार कीजिए, कोई भी चुंगी कोई भी कर नहीं देना है अंग्रेजों को। अब प्लासी का युद्ध एक छोटी सी झड़प थी, चूँकि पहले ही सेटिंग हो चुका था वो, जिसका कोई सामरिक महत्व नहीं था। अंग्रेजों ने इस युद्ध में किसी सैनिक योग्यता का प्रदर्शन नहीं किया था, चूँकि वो बंद कमरे में लड़ी हुई लड़ाई थी, उसमें सैनिक प्रदर्शन क्या करते हैं, प्रदर्शन नहीं किया था, बल्कि राजनीतिक षड्यंत्रों तथा विश्वासघातियों के बल पर प्लासी के युद्ध को जीता। के एम पन्निकर के अनुसार यह एक सौदा था जिसमें बंगाल के धनी सेठों तथा मीर जाफर ने नवाब को नवाब को अंग्रेजों के हाथों बेच डाला।
प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल धीरे धीरे अंग्रेज़ों के अधीन हो गया। अब प्लासी का युद्ध हुआ था, प्लासी के युद्ध तो जीत चुके थे। अब धीरे धीरे बंगाल जो था अंग्रेज़ों के अधीन आ गया, उसके हाथ में आ गया अंग्रेज़ों का। नवाब मीर जाफ़र पूर्णतया अंग्रेज़ों पर निर्भर था। अब अंग्रेज उसी के अनुसार बना था, उसी के उसी के रहमो करम पर वो नवाब बना था मीर जाफ़र। अब वो अंग्रेज़ों के निर्भर में था। अब कंपनी सिर्फ व्यापारिक कंपनी नहीं रही, कंपनी सिर्फ व्यापारिक कंपनी नहीं रही, बल्कि एक महत्वपूर्ण राजनीतिक शक्ति बन गई। अब इसमें एक राजनीतिक शक्ति भी बन चुकी थी, पहले तो व्यापार कर रहे थे, अब राजनीतिक राजनीति में हस्तक्षेप करना चालू कर दिया तो राजनीतिक शक्ति भी बन गई, क्योंकि वो पूरी तरह से नवाब को हरा चुका था। अब अपना मनमर्जी से जिसको चाहे उसको नवाब बना सकता था, तो ये राजनीतिक शक्ति भी बन चुका था तथा नृप निर्माता की भूमिका में भी आ चुके थे। अब जिसको चाहे उसको नवाब बना सकते थे, जिसको चाहे जिसको हटा सकते थे, ठीक है, पूरी तरह से नृप निर्माता की भूमिका में आ गए थे। इसी संदर्भ में देख सकते हैं कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल के नवाब मीर जाफ़र को पदच्युत किया, जब मीर जाफ़र को हटाया जाता है तब मुगल बादशाह मूक दर्शक बने रहे। ईस्ट इंडिया कंपनी के ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल के नवाब मीर जाफ़र को पदच्युत किया तब मुगल बादशाह मूकदर्शक बने रहे। प्लासी की लड़ाई के पश्चात बंगाल के अनंत साधनों पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया। बंगाल में अंग्रेजों को मिली पहली किस्त आठ लाख पौंड थी, जो चांदी के सिक्कों के रूप में थी। इसके पश्चात इसके पश्चात बंगाल की लूट का निरंतर क्रम चलता रहा तथा ब्रिटिश कंपनी बंगाल से अन्य विरोधियों सॉरी अन्य विदेशी शक्तियों से जैसे डचों, फ्रांसीसियों को परास्त कर सकने में सक्षम हुई। साथ ही अन्य क्षेत्रीय शक्तियों का भी दमन कर दिया गया। फलतः धीरे धीरे ब्रिटिश कंपनी व्यापारिक एकाधिकार से राजनीतिक एकाधिकार की ओर बढ़ने लगी। पहले तो सारे लोगों को तो जितने भी यूरोपीय कंपनियां थी सारे को तो परास्त अंग्रेज कर ही चुका था। अब उसको परास्त करने के बाद अब तो भारत के जितने भी नवाब थे उसको भी परास्त करने लगे थे। पहले तो पूरी तरह से व्यापारिक एकाधिकार अपने अंदर कर लिया, व्यापार में एकलौता बन चुके थे अंग्रेज लोग। अब दूसरी तरफ राजनीतिक में भी एक एकाधिकार की ओर बढ़ने लगे। धीरे धीरे सभी नवाबों को परास्त करने लगे और जिसको मनमर्जी जिसको बनाने लगे नवाब, तो एकाधिकार राजनीति एकाधिकार की ओर भी बढ़ने लगी। इस इसी युद्ध के संदर्भ में जेबी मालेसन ने कहा था कि कोई ऐसा युद्ध नहीं हुआ जिसके तत्कालिक और अस्थायी परिणाम इसके महत्वपूर्ण हुए हो। कोई ऐसा युद्ध नहीं हुआ जिसके तत्कालिक और अस्थायी परिणाम इतने महत्वपूर्ण हुए हो। प्लासी के युद्ध के बाद घटनाक्रम, ठीक है, Mir Jafar East India Company की कठपुतली था, परंतु वह 1760 ईस्वी आते आते क्लाइव और कंपनी की आर्थिक मांगों को पूरा करने में असमर्थ हो गया। चूँकि वो मीर जाफ़र अंग्रेज़ों के, ब्रिटिश कंपनी के ही रहमो करम पर बना हुआ था नवाब। अब अंग्रेज़ जो थे तरह तरह की डिमांड करने लगे। अब उसकी डिमांड को पूर्ति करने में असमर्थ होने लगा मीर जाफ़र। अब असमर्थ होने लगा तो अंग्रेज़ों को लगा इसको अब रखने से क्या फ़ायदा, इसको हटाना ही बेहतर है। अब दूसरा को बनाते हैं, अब दूसरा को भी बनाएगा, वो भी मेहरबान होगा। अब देखिए इसको क्या करते हैं। सो सत्रह सौ साठ ईस्वी तक मीर जाफ़र पर कंपनी के 25 लाख रुपये बकाये हो गए थे। समझ सकते हैं, सत्रह सौ साठ ईस्वी तक मीर जाफ़र पर कंपनी के 25 लाख रुपये बकाये हो, हो गए थे। फलतः कंपनी ने मीर जाफ़र पर डचों के साथ मिलकर अंग्रेज़ों के विरुद्ध विरुद्ध गतिविधियों में संलग्न होने का आरोप लगाकर नवाब के पद से अपदस्थ कर दिया। अब उस पर इल्ज़ाम लगा दिया मीर जाफ़र पर कि भाई साहब अब डचों के साथ मिलकर हमारे हमारे विरुद्ध अब षड्यंत्र रच रहे हैं। अब उसके कारण, षड्यंत्र रचने के कारण आरोप लगाकर उसको अपदस्थ कर दिया गया। इसके पश्चात कंपनी ने मीर कासिम को बंगाल का नवाब बनाया। भाई साहब अब मीर कासिम अपने मर्जी से उसको हटा दिया, मीर कासिम को अब नवाब बना दिया, क्योंकि मीर जाफ़र को बनाने के पीछे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ही थी। अब अगला कौन बना? मीर कासिम। मीर कासिम ने बंगाल, मीर कासिम ने नवाब बनने के बाद कंपनी को वर्धमान, मिदनापुर, चटगांव के जिले प्रदान किए। अब वो तो नवाब बना, अब ये भी सुपरमैन बनने चला है। अब वो क्या किया? वर्धमान, मिदनापुर, चटगांव के जिले प्रदान कर दिए। साथ ही कंपनी के दक्षिण अभियानों के लिए पाँच लाख रुपये दिए। कंपनी के दक्षिण अभियान के लिए पाँच लाख रुपया भी दिया। मीर कासिम ने कंपनी के प्रमुख अधिकारियों को भी पुरस्कृत किया। अब वो इतना मेहरबान था कि कंपनी के प्रमुख जो मेन मेन अधिकारी थे उनको पुरस्कृत भी किया। मीर कासिम योग्य प्रशासक था, इसमें नो डाउट मीर कासिम एक योग्य प्रशासक था एवं कुशल नेता था। नवाब बनने के कुछ समय पश्चात कंपनी के प्रभाव से दूर रहने के लिए वह अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर ले गया। अब तो महत्वाकांक्षी भी था वो और योग्य शासक भी था, तो उसका जो राजधानी मुर्शिदाबाद था, मुर्शिदाबाद चूँकि चाहता था कि अंग्रेज से जितना दूर रहेंगे वो हस्तक्षेप कम करेंगे, तो अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर ले गया मीर कासिम। ठीक है, मीर कासिम ने सेना का गठन यूरोपीय पद्धति पर किया। अब उसने मीर कासिम ने अपना सेना का गठन करना चालू कर दिया और वो भी यूरोपीय पद्धति से करना चालू कर दिया तथा नौकरशाही का भी पुनर्गठन किया। मुंगेर में तोपों तथा तोड़ेदार बंदूकों को बनाने की व्यवस्था की गई। मीर कासिम ने वित्तीय मामलों में वित्तीय मामले को भी कुशलता से सुलझाया तथा वित्तीय भ्रष्टाचार को समाप्त करने का भी प्रयास किया।
अब मीर कासिम ने, मीर कासिम के सुधारात्मक प्रयासों से नवाब और कंपनी के संबंधों में तनाव आ गई। अब क्या हुआ? मीर कासिम के सुधारात्मक प्रयासों से नवाब और कंपनी के संबंधों में तनाव आ गई। इन्हीं परिस्थितियों में नवाब ने जब आंतरिक व्यापार पर लगे सभी करों को समाप्त कर दिया, तब अंग्रेज़ों के विशेषाधिकार समाप्त हो गए। अब अंग, मीर कासिम अपना मूड में आ चुका था, उसको चाहिए भाई टैक्स। अब क्या किया, जितने भी अंग्रेज़ों को छूट मिला हुआ था, अब अतिरिक्त व्यापार पर लगे सभी करों को समाप्त, छूट समाप्त कर दिया। अब अंग्रेज़ों की बौखलाहट चालू हो जाएगी, ठीक है। अंग्रेज़ों के विशेष विशेषाधिकार समाप्त हो गए। ध्यातव्य है कि आंतरिक व्यापार में बढ़ते भ्रष्टाचार से मीर कासिम के वित्तीय साधन और राजनीतिक अधिकार सीमित हो रहे थे। इसके अंतर्गत मीर कासिम ने दस्तक का प्रश्न उठाया, चूँकि दस्तक छूट मिला हुआ था इन लोगों को, प्रश्न उठाया जिसके अनुसार अंग्रेज़ों को कर की छूट दी गई थी। ब्रिटिश अधिकारियों ने यही दस्तक धन लेकर भारतीय व्यापारियों को देना आरंभ कर दिया, जिससे बंगाल के राजस्व को क्षति हो रही थी। फलतः मीर कासिम ने सभी आंतरिक करों को हटा दिया। अब भारतीय व्यापारी भी अंग्रेजी व्यापारियों के समान हो गए। अब अंग्रेज को चिढ़ मचेगा। अब हुआ क्या, एच एच डॉडवेल के अनुसार युद्ध, बक्सर का युद्ध परिस्थितियों के कारण ना कि युद्ध के उद्देश्य से। नवाब अपनी इच्छा से बंगाल में राज्य करना चाहता था, राज्य करना चाहता था, परंतु अंग्रेजों ने अपने विशेषाधिकारों की रक्षा के लिए नवाब पर युद्ध थोप दिया। अब ना चाहते हुए भी मीर कासिम को युद्ध करना पड़ेगा। फलतः सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में अंग्रेजों ने मीर कासिम के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी तथा बंगाल का अगला नवाब पुनः मीर जाफर को ही बना दिया गया। अब मीर जाफर को जानता था कि कठपुतली है, ये बगावत करेगा नहीं अंग्रेजों के खिलाफ, तो फिर से मीर जाफर के मीर जाफर को ही नवाब बना दिया गया और मीर कासिम को सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में हटा दिया गया। अब उसी के हटाने के बाद सत्रह सौ चौंसठ का बक्सर का युद्ध होता है आगे चल के, ठीक है। बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। बक्सर का युद्ध सैनिक उपलब्धियों के आधार पर अंग्रेजों की बहुत बड़ी जीत थी, क्योंकि तीनों सेनाओं की सम्मिलित सेना, तीनों नवाबों के सम्मिलित सेना से लड़ा हुआ था। प्लासी के युद्ध में अंग्रेजों की जीत सिराजुद्दौला के विरुद्ध सेना नायकों के विश्वासघात का परिणाम थी, किंतु बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना ने अपने अनुभव के बल पर शुजाउद्दौला के नेतृत्व वाली संयुक्त सेना को पराजित किया था। अवध के नवाब शुजाउद्दौला से मीर कासिम ने शरण मांगी, शरण की मांग की।
अवध के नवाब के पास ही उस समय मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय भी शरण में थे। इन्हीं तीनों के संयुक्त होकर अंग्रेजों के विरुद्ध एक समझौता किया। फलतः 22 अक्टूबर सत्रह ईस्वी को बक्सर का युद्ध हुआ। बक्सर के युद्ध में ब्रिटिश सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो कर रहा था। ठीक है, सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में भारत का वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ, अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ कहाँ कहाँ थी सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, वो देख लीजिए। ठीक है, ये देख लीजिएगा आप लोग, पीडीएफ धीरे धीरे मैं आगे बढ़ा रहा हूँ। चलिए ठीक है। इस युद्ध के पश्चात मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय, ठीक है, इस युद्ध के पश्चात मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय अंग्रेजों की शरण में आ गए तथा नवाब शुजाउद्दौला ने आत्मसमर्पण कर दिया। शुजाउद्दौला राजनीति के साथ साथ युद्ध कला का भी अनुभव रखते थे। ऐसे योग्य शासकों को पराजित करने से ब्रिटिश कंपनी की प्रतिष्ठा में वृद्धि हुई तथा बंगाल में ब्रिटिश सत्ता की स्थापना हुई। बक्सर के युद्ध ने भारत का साम्राज्य अंग्रेजों के लिए खोल दिया। अब बक्सर के युद्ध था, भारत के साम्राज्य, भारत का साम्राज्य अंग्रेजों के लिए खोल दिया था। इस युद्ध के पश्चात ही अंग्रेजों ने मैसूर और मराठों को चुनौती दी। अब भारत की दासता केवल समय का प्रश्न था। इसी युद्ध के संदर्भ में जीबी मालसेन ने कहा था कि चाहे आप इसे देशी या विदेशियों के मध्य द्वंद्व युद्ध समझें अथवा ऐसी सारगर्भित घटना जिसके परिणाम अस्थायी या विशाल थे, बक्सर को सबसे निर्णायक युद्धों में गिना जाएगा। चूँकि बक्सर एक ऐसा युद्ध था जो मतलब लोहे का किल जैसा मतलब साबित हुआ, ठीक है, एक निर्णायक युद्ध के रूप में इसको जाना जाता है। चूँकि तीनों नवाबों के सम्मिलित सेना को हराया था, जिसे मान्यता भी मिली, चूँकि मुगल बादशाह भी था उसमें, मुगल बादशाह को हराना मतलब देश के पूरे सारे सेनाओं को हराने के बराबर था, क्योंकि सम्मानजनक पद था उस समय इंडिया के लिए, तो उसको हरा दिया था। तो एक निर्णायक युद्ध के में युद्ध के लिए युद्ध की तरह देखा जा रहा था बक्सर के युद्ध को। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बंगाल क्लाइव बंगाल का पुनः गवर्नर बने। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बंगाल फिर से, बंगाल का गवर्नर फिर से क्लाइव बनकर आया। इस युद्ध के पश्चात क्लाइव ने मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय तथा अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ क्रमशः इलाहाबाद की प्रथम और द्वितीय संधि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में की।
इलाहाबाद की प्रथम संधि के द्वारा कंपनी को शाह आलम द्वितीय से बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हुई। शाह आलम द्वितीय के द्वारा बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हो गई तथा अवध के नवाब से कड़ा और इलाहाबाद के जिले प्राप्त करके मुगल सम्राट को दे दिए। अब हुआ क्या, पहली बार शाह आलम द्वितीय पूरा मुगल बादशाह था, अब उसको बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी मिल चुकी थी, उसका स्टाम्प मिल चुका था, अब कहीं भी व्यापार कर सकते थे आराम से, कोई बिना रोक टोक के। अब उससे क्या किए, अवध के नवाब से, अवध के नवाब से कड़ा और इलाहाबाद ले लिए और उससे लेकर मुगल सम्राट को दे दिया। भाई साहब देख लिए, अपना कुछ लेना देना कुछ नहीं उन लोग अंग्रेजों का। लिया किससे, अवध के नवाब से कड़ा और इलाहाबाद, और दे दिया किसको, मुगल सम्राट को। साथ ही अंग्रेजों ने मुगल सम्राट को 26 लाख रुपये वार्षिक पेंशन देने की भी पेंशन देने भी स्वीकार किया। अब साल में 26 लाख वार्षिक रुपया, 26 लाख उसको वार्षिक पेंशन देना मुगल सम्राट को, मतलब बोल दिया कि चलो मिल जाएगा आपको 26 लाख रुपया सालाना। इलाहाबाद की द्वितीय संधि के अंतर्गत इलाहाबाद और कड़ा को नवाब शुजाउद्दौला के द्वारा अंग्रेजों को दे दिया गया। अब ये हुआ इलाहाबाद की द्वितीय संधि जब हुई, संधि के अंतर्गत इलाहाबाद और कड़ा जो आपको किसको दिया हुआ था, मुगल सम्राट को, ठीक है। अवध के नवाब से लेकर आपका इलाहाबाद और कड़ा मुगल सम्राट को दे दिया गया था। लेकिन द्वितीय संधि में, इलाहाबाद की द्वितीय संधि जब हुई तो इलाहाबाद और कड़ा को नवाब शुजाउद्दौला के द्वारा अंग्रेजों को दे दिया गया। अब शुजाउद्दौला से लेकर के किसको दे दिया गया, अंग्रेजों को दे दिया गया। पचास लाख रुपये युद्ध क्षतिपूर्ति के रूप में दिए गए। अब जितना जो खर्च हुआ पचास लाख रुपये युद्ध क्षतिपूर्ति लिया गया तथा नवाब के खर्चे पर ही ब्रिटिश सेना की अवध में, ब्रिटिश सेना अवध में रखी गई। अब अवध के खर्चे पर ही ब्रिटिश सेना अवध में रखी गई, नवाब के खर्च पर ही ब्रिटिश सेना अवध में रखी गई। अंग्रेजों की मैसूर विजय, अंग्रेजों की मैसूर युद्ध। अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में मुगल सत्ता के कमजोर होने के साथ ही क्षेत्रीय शक्तियों का उदय हुआ। इन्हीं स्थितियों में हैदर अली तथा उसके पश्चात टीपू सुल्तान ने अपनी सत्ता मैसूर में स्थापित की। सत्ता के हस्तांतरण की प्रक्रिया मैसूर के राजा वडियार चिक्क कृष्णराज के काल में हुई। सत्ता प्राप्ति को लेकर दक्षिण में निजाम, मराठों, अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य हो रहे चतुष्कोणीय संघर्ष ने मैसूर को भी इस संघर्ष में सम्मिलित कर लिया। फलतः सत्रह सौ इकसठ में सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हैदर अली मैसूर का वास्तविक शासक बन गया, जबकि अंग्रेज इसी दौरान सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में बंगाल में अपनी सत्ता स्थापित कर चुके थे तथा दक्षिण में अपनी सत्ता को विस्तारित कर करना चाह रहे थे, क्योंकि मैसूर राज्य की भौगोलिक अवस्थिति मालाबार तट के कारण अंग्रेजों ने अंग्रेजों के लाभकारी व्यापार में सहायता प्रदान कर सकती थी। दक्षिण भारत में मैसूर राज्य की प्रमुख विरोधी शक्ति के रूप में उभर रहा था। दक्षिण भारत में जो मैसूर था, मैसूर राज्य अंग्रेजों के प्रमुख विरोधी के रूप में उभर रहा था। हैदर और टीपू का फ्रांसीसियों ने से संबंध ब्रिटिश कंपनी के भारत में साम्राज्य विस्तार के लिए भी खतरा था। अब टीपू सुल्तान का फ्रांसीसियों से संबंध ब्रिटिश कंपनी के लिए भारत में साम्राज्य विस्तार के लिए भी खतरा पैदा हो सकता था, क्योंकि टीपू सुल्तान फ्रांसीसियों से नज़दीकियाँ बढ़ा रहा था, तो उसके लिए अंग्रेजों के साम्राज्य विस्तार में वो लोग बाधा रोड़ा उत्पन्न करते हैं। यही कारण है कि अंग्रेजों और मैसूर के मध्य चार युद्ध हुए, ठीक है, जिसमें अंततः अंग्रेजों की जीत हुई तथा मैसूर पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया। चलिए आगे देखते हैं। प्रथम युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर मद्रास की संधि हुई, ठीक है, गवर्नर उस समय हैरी वेरलास्ट था। द्वितीय युद्ध कब हुआ? सत्रह सौ अस्सी से चौरासी मैंगलोर की संधि उसमें हुई, हैदर की मृत्यु हो गई, वारेन हेस्टिंग्स गवर्नर था उस समय। तृतीय जब युद्ध हुआ आंग्ल मैसूर का, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ जब सत्रह सौ नब्बे से, सॉरी सत्रह सौ नब्बे तो यहाँ नहीं होगा भाई, सत्रह सौ नब्बे से बिरासी लिखा है, ओके देखने तो कंफर्म होना तो जी यहाँ गलती है, प्रिंटिंग मिस्टेक है, सत्रह सौ नब्बे से बानवे है यहाँ पर। यहाँ <clears throat> तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ नब्बे से बानवे ईस्वी में। श्रीरंगपट्टनम की संधि, टीपू की हार हुई, गवर्नर लॉर्ड कॉर्नवालिस था उस समय।